मुल्क में कम होने के बजाए लगातार बढ़ती ही जा रही है कोरोना मरीज़ों की तादाद 12,000 के पार पहुंचा मरीज़ों का आकड़ा 414 लोग अब तक कोरोना से जंग हार कर तोड़ चुके हैं दम 1400 से जाईद लोग भी हो चुके हैं स्यातिया अब तक टोटल 1489 पीपल है रेकवर्ट और अगर हम देखें तो एक दिन के अंदर 183 लोग रेकवर हुए हैं भारत में कंफर्म केसिस की संख्या में टोटल 941 नंबर्स का इंक्रीज नोट किया गया है और टोटल पॉजिटिव केसिस 12,380 हैं अब तक टोटल डिपोर्टेड डेस्ट 414 है जिसमें से 37 डेस्ट है बें रिपोर्टेड इन लास्ट वन डे कुल 72 घरों में कीती पीजा डिलवरी सभी घरवालों को क्या गया है होम कॉरंटीन तो साथ में काम करने वालों को भी दफ्तर से बाहर निकलने से क्या गया है मना लोकडाउन को लेकर रहूल गांडी ने मरकजी हुकूमत पर साधा निशाना का कोविड-19 की जंग लड़ने के लिए स्रिफ लोकडाउन ही नहीं है काफी टेस्टिंग बढ़ाने और उसमें मुस्ताइदिल आने से ही वाइरस पर पाय जा सकेगा काबू लड़liesित कर वाइरस लुम, लड़न सकते हैं। क आई सकत्ची आना? इन लोगा है एक प्रेस्टाऌब कर दो एक CDs भाइरस में कर वाइरसot गया करना? लॉकडाउन के सबब बेरोजगार बनने वाले गरीब और मसाकीन को लेकर भी बोले राहूल भरे पड़े हैं हमारे गोडाउन हुकूमत गरीबों में बांटे जरूरिया थे जिन्दगी से जुड़िया शिया करनाटक में आज फिर सामने आये कोरोना के 34 नए मामिलाथ सिर्फ बेलगाम में ही 17 पॉजिटिव मामिलाथ की की गए तजदीक बीजापूर में साथ तो बेंगलूरी में 5 नए पॉजिटिव केसे किये गए हैं टेस्ट अब 131 तक पहुंचा कुल मरीज़ों का हांकड़ा मसाजिद में सिर्फ इमाम मौजदिन के साथ दिगर स्टाफ को ही दी जाएगी जाज़त इफ़तार पार्टियों से सक्ती के साथ किया गया है मना लॉकडाउन पार्ट टू में 20 अप्रिल से कई तरह के रियायाद देने का हुकुमत ने किया ऐलान अब 20 तारीख से आउनलाइन एलेक्ट्रोनिक्स से जुरियाश्या की खरीदो फरोग्त की भी दी जा सकती है सहुलत अमेजान फ्लिप कार्ट स्नैप डील से मोबाइल फोन टीवी फ्रीच लैप टॉप और दीगर चीज़ों के खरीदारी के लिए दी जा सकती है छूट तीन महें तक हुनूस जारी रहेगा लॉकडाउन लॉकडाउन के सबब मुलक में फंसे 41 पाकिस्तानी शहरियों को भारत ने वापस बेजने में की मदद पाकिस्तानी हाई कमिशन ने भारत से मांगी थी मदद लॉकडाउन के सबब सबी फ्लाइट मौतल होने से भारत में दीगर मुमाली के भी पसे हुए हैं सेकड़ों लोक देली में लॉकडाउन के बीच पुलिस और इंतिजामिया की आँख में दूल जोकने की कोशिश कुल नव अफराद को दोकादई के इल्जाम में किया गया ग्रिफ्तार एक अमबुलेंस पर आठ सबारी देली से उतर पर देज जाने की कर रहे थे कोशिश एक सबारी को बाकाइदा बनाया गया था फर्जी मरीज पुछ ताच के बाद खुली पॉल एंबुलेंस का गलत इस्तेमाल कर मानीसर से डेली होते वे जा रहे थे यूपी मुस्लिम परसनला बोर्ट के साबिक तर्जमान और मशूर आले में दीन मौना सज्जाद नॉमानी ने बीस से जाइद मीडिया इदारों को भेजा तक इज़त का नोटीस तबलिगी जमाद से मुतालिक गुमरा और मनगरत खबरें चलाने के दौरान मौना की तस्वीरों को भी गलत इस्तेमाल करने पर सक्ट बरामी का इज़ार कर मीडिया के गयर जिम्मेदाराना रवए पर जताया इतरास मौना सज़ाद नौमानी ने मीडिया की इदारों को कानूनी नोटीस दारी कर गहर मशरूत माफी मांगने का क्या मुतालबा बसूरत दीगत 10 करोड रुपे का हतक इज़त मामिला दच करने का दिया इंतिवा बटकल में दूसरी मियाद के लॉकडाउन में भी पुलीस और इंतिजामिया पूरी तरह से हैं चोकस बिलावजा घर से बाहर निकलने वाले गहर जिम्मेदारों के खिलाफ पुलीस कर रही है सखत का रवाई कई गाड़ियां को अब तक क्या गया है जब्द पुलीस की मोटी लाटी देख दो खातून स्कूटी सवारों ने रुख मोड कर घर वापत जाने में इस समझे आफियत सोशल मीडिया पर वाईरल वी तसावीर केरल के कॉलम से सामया आखे नम करने वाली तस्वीर लॉकडाउन के सबब पुलीस ने एक बेटे को 65 साला बीमार बाप को खंदों पर उठा ले जाने पर किया मजबूर पुलीस ने आटो को हॉस्पिटल तक जाने की नहीं दीती अजासत करीब एक किलोमीटर तक बाप को खंदों पर उठाए चलता रहा फर्मा बरदार बेटा तमाशबीन बने रहे लोग बनाते रहे वीडियो किसी ने भी नहीं की मदद रियासती यूमन राइट्स कमिशन ने सो मोटो का दर्ज क्या मामिला